हालो एव्रिवान चलिए हाज हम लोग देख लेते हैं इस सवाल को कैसे सॉल्फ करते हैं यहाँ पर आपको बोला गया है what is the square root of 8 plus 2 root 15 तो हम क्या करेंगे 8 plus 2 root 15 इसकी पूरी की हमें square root निकाल दिया है तो फिर पहले हम क्या करेंगे 15 की कुछ ऐसे 2 factor ले लेंगे जिसको अगर हम sum करेंगे तो 8 value आएगी तो 15 की ऐसे 2 factor क्या है 5 and 3 अगर इन दोनों को multiply करेंगे तो 15 आएगी और sum करेंगे तो 8 आएगी तो फिर हमको बच्च कुछ नहीं करना है इन दोनों को root में लिख देना है तो फिर यहाँ पर क्या है root 5 and root 3 और बीच में क्या sign है plus sign है तो फिर हम यहाँ पर plus कर देंगे तो यह आजाएगी आपकी answer नेक्स हम देख देख देते हैं एक minus का यहाँ पर आपको 7 minus 2 root 10 की जो square root निकालनी है तो फिर हम 10 का भी ऐसे कर लेंगे कि कोई 2 factor ले लेंगे जिसको अगर हम sum करेंगे तो 7 आती है झालनी है